दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Vestige से जब आप कोई सामान खरीदते हो तो उसके बाद जो आपको टैक्स invoice मिलता है Vestige का, उसको कैसे देखा जाता है। जब भी आप कोई भी सामान प्रोडक्ट बाई कर रहे हो Vestige से, तो सभी में जो है उसका point value जो है उसमें लिखा रहता है और जो आपको invoice मिलता है उसमें भी सारा डिटेल रहता है। तो बहुत ज़रूरी होता है कि कोई भी सामान अगर परचेज कर रहे हो आप, तो एक बार अच्छे से मिलान कर लो, invoice देख लो, उस पर सब कुछ सही तरीके से अंकित है या नहीं, क्योंकि आपका सारा बिजनेस वगैरह जो है आपका, आपके टीम का, उस पर ही डिपेंड करता है। अगर invoice ही में कुछ गलती रहेगा तो फिर आपका जो bonus है जो आपको मिलता है उस वो अफेक्टेड हो सकता है। इसलिए वो चीज़ मैं आपको यहाँ सिखाना चाहता हूँ। जैसे कि कल ही हमने जो है एक प्रोडक्ट बाय किया है, ठीक है, Vestige के दुकान पर जाकर स्पिरुलिना जो है दो महीने वहां परचेज किया है। तो उसके बाद जो है मुझे एक invoice मिला है। उस invoice को कैसे देखा जाता है वो मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूं। ये स्क्रीन पर invoice दिख रहा है, इसको मैं थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूं। तो ये invoice देखिए, मैं पूरा ऊपर से दिखा देता हूं क्या क्या इसमें डिटेल रहता है। कंपनी का नाम रहेगा ऊपर में, जिस दुकान से आपने परचेज किया है उसका एड्रेस रहेगा, मोबाइल नंबर रहेगा, ठीक है। उसके बाद invoice नंबर, ठीक है, CIN PAN number जो है वो रहेगा आपका। इसके बाद जो है यहाँ पर आपका नाम रहेगा, आपका डिस्ट्रीब्यूटर आईडी रहेगा, स्टेट रहेगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए जो प्रोडक्ट लिया है उसका आइटम कोड रहेगा, डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस डीपी रहेगा, प्रोडक्ट का नाम रहेगा, एचएसएन रहेगा, उसका यूनिट प्राइस क्वांटिटी दो लिया है तो दो दिख रहा है, अमाउंट रहेगा, ठीक है। जो भी टैक्सेस वगैरह हैं वो सब जोड़ जाड़ के जो वैल्यू रहेगा टोटल वो सात सौ बीस रुपये बनता है। एक का तीन सौ साठ तो दो का सात सौ बीस, ठीक है, इस तरह से रहेगा। वाउचर है कि नहीं है वो आपका यहाँ पर रहेगा, ठीक है। टोटल क्वांटिटी, ठीक है, total tax amount, total amount ये रहेगा। पेमेंट मोड जो है आपने कैसे किया है, कैश में किया है कि क्या किया है, वो पूरा डिटेल रहेगा। हमने कैश में किया तो उसका डिटेल्स रहेगा, ठीक है। जो टैक्स आपका लगा है वो यहाँ पर दिखा रहा है। दुकान का मोहर जो है वो मारा रहेगा इसके ऊपर में, ठीक है। उसके बाद में नीचे आपको और भी डिटेल्स रहेंगे, टोटल कितने पीवी परचेज किया, चौबीस पीवी वो दिखेगा यहाँ पर। इस तरह से जो है Vestige invoice को जो है आप यहाँ पर अच्छे से चेक कर लीजिए। प्रोडक्ट बाई करने के बाद ये बहुत जरूरी है कि सब कुछ वहां सही सही आना चाहिए। बाई करने के बाद जो है आपको कंप्यूटराइज बिल जो है दुकान वाले आपको दे देते हैं, अगर आप ऑनलाइन भी परचेज करते हो तो घर पर जो प्रोडक्ट आता है उसके साथ आपको ये इनवॉइस मिल जाता है। अगर इसमें कोई गलती पाया जाता है, इसमें कुछ सुधार करवाना है तो आप जो है दुकान पर कंसल्ट कर सकते हो, या फिर उसी समय अगर कुछ आपको उस समय लग रहा है कि इसमें सही से नहीं लिखा हुआ है, कोई दिक्कत है, तो वहां पर आप कंप्लेन करके बोल सकते हो कि भाई ये दिक्कत है, इसको सुधार, यहाँ पर सुधार कर दीजिए। ठीक है गाइस, तो मैंने बता दिया कैसे देखना है, लेकिन अगर आपको Vestige में ज्वाइन करना है तो मेरे इस वेबसाइट पर आइएगा और यहाँ how to join को क्लिक करना है। मेरे रेफरेंस कोड का इस्तेमाल कीजिए Vestige के ऑनलाइन शॉपिंग एप्लीकेशन से, इसको आप ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने का ट्रेनिंग वीडियो मैंने यहाँ दे दिया है, आप इसको फॉलो कीजिए। Thank you.